Welcome और welcome back to my channel. मैं हूँ सुषमा। आज मैं बनाने जा रही थी पालक पनीर, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ इस रेसिपी को शेयर करूँ। तो चलिए हम सबसे पहले पतीला में ये पानी गर्म करने के लिए रखेंगे और उसमें एक चम्मच चीनी इसमें डाल देंगे। उसके बाद पालक के पत्तों को धोकर इस गर्म पानी में डाल देंगे। ये देखिए जिस तरह से मैंने डाल दिया है और इसे बॉयल करेंगे। जब ये बॉयल हो जाएगी तब यहाँ पर मैंने बर्फ़ के कुछ टुकड़ों को डालकर चिल्ड वाटर यहाँ पे रखा है। गर्म पानी में से पालक के पत्तों को निकाल कर ठंडा पानी में डाल देंगे। इससे क्या होगा, पालक का कलर ग्रीन रहेगा। बॉयल करने से जो वो हल्का हल्का कलर हो जाता है वो नहीं होगा। यहाँ पर मैंने जार में वो पालक का बॉयल किया हुआ पत्ता ले लिया है और कुछ धनिया का पत्ता भी डाल दिया है और आप अपने अकॉर्डिंग टू टेस्ट इसमें ग्रीन चिली डाल सकते हैं। और उन सबको मैंने पेस्ट बना लिया है। इधर कढ़ाई में तेल दे के गर्म करने के लिए रख दिया था। तेल गर्म हो गई है। अब इसमें पनीर के क्यूब्स को डालकर फ्राई कर लिया है मैंने। ये देखिए पनीर फ्राई हो गई है। उसके बाद फिर कढ़ाई में तेल डाल दिया है, गर्म हो गई है तेल। जीरा का फ़ोरन, लौंग, सूखा मिर्चा और तेज़पत्ता का फ़ोरन मैंने डाल दिया है। उसके बाद इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट को फ्राई कर लिया है। यहाँ पर ये देखिए डेढ़ एक बड़ा प्याज और एक छोटा प्याज को कट कर लिया है। एक बड़ा टमाटर को कट कर लिया, ग्रीन चिल्ली को। इन सबको मैं अब हल्का भूंज लूँगी। यहाँ पे जैसे देखिए भूंज रही हूँ। मसाला फ्राई हो गया है। उसके बाद मैं इसमें पाउडर मसाला सब डाल रही हूँ। एक चम्मच मैंने रोस्टेड जीरा पाउडर दिया है और डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर दिया है और अकॉर्डिंग टू टेस्ट इसमें नमक डाल दिया है। इन सबको मिलाकर मसाला को मैं भून रही हूँ और लगभग एक कप पानी डाल दिया है ताकि जो वो पाउडर वाला मसाला होता है वो जल ना जाए और उन्हें फ्राई कर लिया है। मसाला को भून दिया। मसाला कढ़ाई छोड़ने लगा है। तब इसमें पालक और धनिया पत्ता मिर्चा का जो पेस्ट बनाया था वो इसमें डाल दे रही हूँ।
और उसके बाद मैंने लगभग वन टीस्पून गरम मसाला डाल दिया है और कस्तूरी मेथी को हाथ से क्रश करके डाल दिया है। हाथ से क्रश करके डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच अमूल क्रीम डाल दिया है और उसे मिलाकर इसमें पानी दे रही हूँ। ये देखिए, इसे अब मैं मिला रही हूँ। आपके पास अगर क्रीम अवेलेबल ना हो तो आप घर में वो जो मलाई दूध में से जो निकलती है उसे रख के उसको आप डाल सकते हैं। ये देखिए, थोड़ा सा फूटने के बाद मैंने इसमें पनीर मिला दिया है और देखिए पालक पनीर बन के तैयार हो गई है। ये देखने में जितनी अच्छी लग रही है, खाने में भी उतनी ही टेस्टी होती है पालक पनीर। आप अपने घर में इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना नहीं भूलिएगा। Thank you for watching.